बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों एक बार फिर आपके अपने YouTube channel house of tech में। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बिना multimeter के किसी Resistor का resistance kaise nikale. तो पहले जान लेते हैं आखिर रेजिस्टेंस होता क्या है। रेजिस्टेंस एक साइंटिफिक वर्ड होता है जिसका मतलब होता है जब कोई कंडक्टर या चालक विद्युत धारा के मार्ग में जो रुकावट डालता है तो उस चालक द्वारा डाली गई रुकावट को रेजिस्टेंस या प्रतिरोध कहा जाता है तथा रुकावट पैदा करने के लिए जिस कंपोनेंट का प्रयोग किया जाता है उस Resistor कहा जाता है। Resistor को हम मुख्यतः वोल्टेज को कम करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। चित्र में आप देख सकते हैं ये है हमारा फोर बैंड का Resistor. इसी प्रकार से दूसरा हमारा जो Resistor है वो है हमारा फाइव बैंड का Resistor. इसी प्रकार से अलग-अलग कई बैंड के Resistor आपको देखने को मिल जाते हैं। बिना multimeter के resistance kaise nikalte hain, चलिए जानते हैं। इसके लिए आपको दिए गए चार्ट को बहुत ही ध्यान से देखना है और समझना है। यहाँ पे आपको पहला कॉलम मिलेगा कलर का, जिसमें सभी कलर दिए हैं जैसे कि black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey, white, gold और सिल्वर। उसी के सामने उन कलरों की वैल्यू दी गई है जो कि जीरो से लेकर प्रारंभ होती है और नाइन तक जाती है। जो लास्ट हमारा वाइट कलर है उसकी वैल्यू नाइन है। ठीक उसी के सामने थर्ड कॉलम हमारा है मल्टीप्लायर का, जिसको हम वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, जिसमें से ब्लैक का अगर हम देखा जाए तो वो होती है टेन की पावर जीरो से लेकर प्रारंभ होती है और ये टेन की पावर नाइन तक जाती है। वहीं ठीक नीचे गोल्ड और सिल्वर की जो वैल्यू होती है वो ten to power minus one और ten to power minus two होती है, क्योंकि गोल्ड और सिल्वर जो होते हैं वो सुपर कंडक्टर होते हैं और इसी कारण से इसकी जो वैल्यू होती है वो कम होती है। अब बात करते हैं टॉलरेंस। टॉलरेंस क्या होता है? इसमें जो थोड़ी बहुत त्रुटि होती है उसकी वैल्यू को हम टॉलरेंस कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग कलर की अलग-अलग टॉलरेंस वैल्यू है, जैसे कि ब्लैक की ट्वेंटी परसेंट है, ब्राउन की वन परसेंट है, रेड की टू परसेंट, ये कम ज़्यादा प्लस माइनस हो सकती है। इसी प्रकार से ऑरेंज की प्लस माइनस थ्री है, इसी प्रकार से येलो की है, ग्रीन की है, सभी की है। उसी प्रकार से सिल्वर की जो होती है वो होती है टेन परसेंट प्लस माइनस और गोल्ड की जो होती है वो होती है फाइव परसेंट प्लस माइनस हो सकती है। ये है हमारा फोर बैंड का Resistor और इस Resistor का हम यहाँ पे रेजिस्टेंस निकाल कर आपको बताएंगे किस प्रकार से निकाला जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके चार बैंड हैं, band one, band two, band three और बैंड फोर, जिसके अलग-अलग कलर, कलर हैं। बैंड वन रेड है, बैंड टू वॉयलेट है, बैंड थ्री ब्राउन है और बैंड फोर गोल्ड है।
इनकी अलग अलग वैल्यू है, जैसे कि रेड की टू वैल्यू थी और वॉलेट की सेवन, ब्राउन की वन और गोल्ड की जो है प्लस माइनस फाइव परसेंट ये टॉलरेंस है। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालना है, तो capacity of resistance equal to value को रखना है, रेड की वैल्यू टू, वॉलेट की वैल्यू सेवन और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम ब्राउन की वैल्यू टेन से और प्लस माइनस फाइव, तो वैल्यू हमारी जो निकल कर आएगी वो होगी दो सौ सत्तर ओम्स, प्लस माइनस फाइव परसेंट इसमें टॉलरेंस होता है। तो इस प्रकार से हम किसी भी रेजिस्टेंस का या Resistor का रेजिस्टेंस आसानी से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अब आप जान गए होंगे कि हम बिना multimeter के किसी Resistor का रेजिस्टेंस कैसे निकाल सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को अपने मित्रों तक SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। Thanks.